Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज हम करेंगे फेस में शेडिंग और बनाएंगे moustaches एंड Beard. फेस में शेडिंग के लिए मैं फर्स्ट लेयर बना रही हूँ HB के साथ, सेकंड 2B के साथ और फिर थर्ड लेयर 4B के साथ। उनको साथ साथ में टिश्यू पेपर के साथ ब्लेंड करूँगी। कई लोग कहते हैं मुझे तो जो फेस की शेडिंग है वो इतनी स्मूथ या इतनी इफ़ेक्टिव नहीं लगती है, रियलिस्टिक नहीं लगती है, तो उसका कारण हो सकता है उनकी शीट का टेक्सचर। मैं यहाँ पे स्मूथ आइवरी शीट्स का यूज़ कर रही हूँ, तो इसलिए मैंने फर्स्ट लेयर HB के साथ बनाई है। अगर आपकी शीट का टेक्सचर थोड़ा सा रफ़ है तो आप फर्स्ट लेयर H pencil के साथ बनाइए, ठीक है। ये आप फ़र्क करके देखिए तो हो सकता है कि आपकी स्मूथ स्मूथ ब्लेंडिंग आ जाए। और जहाँ पे हाइलाइट्स दिखाने हैं वहाँ पे मैं सिंपली स्पेस छोड़ देती हूँ और टिश्यू पेपर के साथ उसे ब्लेंड कर देती हूँ। जो आसपास ग्रेफाइट होता है वो थोड़ा थोड़ा सा वहाँ पे जितनी ज़रूरत है उतना लग जाता है और वो हाईलाइट बहुत ही अच्छा लगता है। और लिप्स बनाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ 4B mechanical pencil. मैं इसके साथ शेड करके ब्रश के साथ ब्लेंड करती हूँ, तो इसके साथ बहुत ही रियलिस्टिक इफ़ेक्ट आता है लिप्स में। और जहाँ जहाँ पर भी हाइलाइट्स है वहाँ पे आप टोम्बो मोनो के साथ हाइलाइट्स कर सकते हो। और जहाँ पे डार्क लाइंस हैं आप उसको मैकेनिकल पेंसिल के साथ ड्रॉ कर सकते हो डार्क करने के लिए। अब बनाते हैं moustaches. तो इसके लिए मैं मैकेनिकल पेंसिल 4B वाली का यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी मैकेनिकल पेंसिल का यूज़ कर सकते हो। आप एक बार ड्रॉ कर लो। अगर आपकी मैकेनिकल पेंसिल के लिड्स बहुत ही लाइट हैं तो आप बाद में जो अप्सरा की 10B या 12B pencil है, कोई भी 10B 12B pencil के साथ आप अच्छे से उसको शार्प करके उसके साथ ड्रॉ करके बाद में ब्रश के साथ ब्लेंड करेंगे तो आपको डार्क इफेक्ट मिलेगा। और जो इनकी दाढ़ी है वो पीछे के जो कान के पास का एरिया वहाँ पे कम है और आगे चिन के पास बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए मैं थोड़ी एक लेयर बना रही हूँ। एक लेयर मैंने बनाई है, शेडिंग की है। तो अब मैं Beard ड्रॉ करूँगी और Beard के जो हेयर हैं वो मैं कर्व छोटे छोटे कर्व्स बना रही हूँ, ठीक है। स्ट्रेट लाइंस नहीं है, वो हल्की सी कर्वी लाइंस हैं छोटी छोटी, ठीक है। रेफरेंस पिक्चर में जैसे मैं वैसे ही बना रही हूँ और सारी एक ही डायरेक्शन में नहीं है, कोई किस डायरेक्शन में है कोई किस डायरेक्शन में है। जैसी भी रेफरेंस पिक्चर में होती है वैसी बनानी चाहिए। और इसके जो बाद है वहाँ पे कहीं कहीं पे Beard है, तो जैसा भी रेफरेंस पिक्चर है में दिखाया गया है मैं वैसे ही ड्रॉ कर रही हूँ।
एक बार मैकेनिकल पेंसिल के साथ ड्रॉ करने के बाद अब मैं अप्सरा का यूज़ कर रही हूँ। अप्सरा 12B है ये, और इसके साथ जहाँ पे बहुत ज़्यादा डार्क Beard है वहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा ड्रॉ करूँगी और फिर उसको ब्रश के साथ ब्लेंड कर दूँगी तो बहुत ज़्यादा ब्लैक इफेक्ट आता है और बिल्कुल रियलिस्टिक Beard बनती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।